कल मोदी सरकार में मंत्रियों का गठन हो रहा था। एक एक करके नौ निर्वाचित सांसद जाके मंत्री पद की शपथ ले रहे थे। और मैं आपको यह भी बता दूं कि बिहार से आठ नौ निर्वाचित सांसदों ने मंत्री पद का शपथ लिया, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इसमें से एक भी सांसद राजपूत जाति से नहीं आता है। अब राजपूत जाति की बात की जाए तो हर एक एनडीए के सरकार में, हर एक बीजेपी की सरकार में बिहार से एक ना एक राजपूत केंद्रीय मंत्री जरूर रहा है। लेकिन इस बार की सरकार में राजपूतों को सीधे तौर पे बायकॉट किया गया है। अब ये क्यों किया गया है और पूरा माजरा क्या है, इसके बारे में हम बातचीत करेंगे। उससे पहले मेरा नाम रजत है और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मैं आपको बता दूं कि कल बिहार से आठ नौ निर्वाचित सांसदों ने मंत्री पद का शपथ लिया। अगर उनको कास्ट वाइज देखा जाए तो दो भूमिहार, दो दलित, एक यादव, एक ईबीसी, एक ब्राह्मण और एक मल्लाह है। लेकिन अगर बात किया जाए राजपूत की तो राजपूतों की संख्या जीरो है, जबकि एक तरीके से देखा जाए तो राजपूतों का दबदबा रहा है बिहार की राजनीति में और बिहार से लेके केंद्र की राजनीति में। लेकिन इस बार कहीं ना कहीं राजपूतों को बायकॉट किया गया। इसका वजह क्या है, इसके ऊपर ही हम परिचर्चा करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये भेदभाव जो हुआ है, इसके पीछे का कारण जब सामने आएगा तो आप भी सोच में पड़ जाएंगे। और इस भेदभाव का प्रभाव 2025 के विधानसभा पे कितना पड़ने वाले हैं, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि राजपूतों की तरफ से पांच सांसद ऐसे हैं जो एनडीए की तरफ से जीत के गए, ये नवनिर्वाचित सांसद हैं, लेकिन इनमें से एक को भी मंत्रिमंडल पद में नहीं रखा गया। कैबिनेट मंत्री तो छोड़िए, स्वतंत्र प्रभार भी नहीं दिया गया। ये पांच सांसद हैं राधा मोहन सिंह, राजीव प्रताप रूडी और जनार्दन सिंह सिग्रीवाल। ये तो डायरेक्ट बीजेपी से आते हैं। दो सांसद की बात की जाए तो एक है लवली आनंद जो कि शिवहर जीत के आई और दूसरी है वीणा देवी जिन्होंने वैशाली जीता। इन दोनों को भी दरकिनार किया गया। और इस हिसाब से आप समझ सकते हैं कि सिर्फ बीजेपी ही नहीं, बिहार में जेडीयू और चिराग पासवान की पार्टी दोनों ने ही कहीं ना कहीं राजपूतों को बाइकआउट किया। इसका रीजन ये है कि सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि जो भी यहाँ पे अभी माहौल था बिहार में और बिहार में जो स्थिति देखने को मिली थी वो ये था कि जो भी क्षेत्रीय नेता थे उन्हीं को राजपूत सपोर्ट कर रहे थे। मतलब उनके जो क्षेत्रीय नेता हैं अगर वो राजपूत हैं तो इस हिसाब से राजपूत उन्हें सपोर्ट कर रहे थे। वो किसी पार्टी और पॉलिटिक्स को सपोर्ट नहीं कर रहे थे, वो डायरेक्ट बीजेपी को सपोर्ट नहीं कर रहे थे। और यही वजह हुआ कि दो जगह, एक तो पहले मैं आपको बता दूं कि मिनी चित्तौड़गढ़ कहा जाने वाला औरंगाबाद, वहां से बीजेपी हार गई बिहार में। उसके बाद अगर बात किया जाए तो आरा से केंद्रीय मंत्री रह चुके आर के सिंह चुनाव हार जाते हैं और ये दोनों ये बात का गवाह है, ये बात बताता है कि कहीं ना कहीं राजपूतों में कुछ एक आक्रोश था जहां पे मोदी सरकार का विरोध हो रहा था और इस वजह से ये दोनों नेता जो हैं वो चुनाव हार जाते हैं। और चुनाव हारने के बाद ये जो पांच जीते हुए नेता हैं ना, इनकी भी महत्ता कहीं ना कहीं राजनीति में कम हो जाती है। और यही वजह होता है कि मोदी सरकार के इस नए कैबिनेट मंत्री के जब गठन हो रहे थे, लोग शपथ ले रहे थे, तो इसमें से एक भी बिहार की तरफ से राजपूत चेहरा आपको देखने को नहीं मिला। यही नहीं, मैं आपको यह भी बता दूं कि सुधाकर सिंह जो कि राजपूत बिरादरी से आते हैं और वो आरजेडी की तरफ से चुनाव लड़ रहे थे। अब कुछ लोग का यह भी मानना था कि राजपूत जो है वो कहीं ना कहीं बीजेपी के कोर वोटर हैं, लेकिन जब सुधाकर सिंह एक भारी बहुमत से वहां से जीत जाते हैं और वहां से उन्होंने अपना एक तरीके से अपने आप को साबित करते हैं, बताते हैं, तो ये सीधे तौर पे समझ में आ जाता है कि बक्सर में राजपूत जो है एक मुश्त होके सुधाकर सिंह को वोट किए हैं। मतलब किसी पार्टी से ऊपर हटके उन्होंने सिर्फ एक जाति को सपोर्ट किया और उन्होंने सुधाकर सिंह को वहां से चुनाव जितवा दिया, जिसका नतीजा ये रहा कि वहां बक्सर में बीजेपी की हार हो गई। और ये बात साफ तौर पे जाहिर होता है कि राजपूतों का जो दबदबा रहा बिहार में, हालांकि पांच सीट जीतने के बाद भी केंद्रीय मंत्रिमंडल तक नहीं पहुंच सका और वो दबदबा वहां पे देखने को नहीं मिला। इसका सबसे ज्यादा नुकसान इन जीते हुए सांसदों को भी होता हुआ दिख रहा है, जैसे कि राधा मोहन सिंह, ये पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं, राजीव प्रताप रूडी ये भी पूर्व मंत्री रह चुके हैं, जनार्दन सिंह सिग्रीवाल लगातार तीन बार जीत के सांसद रहे हैं और इस बार ये कयास लगाया जा रहा था कि इनको मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा, लेकिन इनको भी कहीं ना कहीं बायकॉट कर दिया गया। उधर अगर बीना देवी की बात करें तो ये भी तीन बार से लगातार सांसद जीत के रही हैं एलजेपी की तरफ से, लेकिन इस बार इनको भी दरकिनार कर दिया गया और अभी तक एलजेपी की तरफ से मात्र एक इंसान ने ही शपथ ग्रहण किया है और वो स्वयं चिराग पासवान हैं। वहीं अगर बात किया जाए तो जेडीयू की तरफ से ये कयास लगाए जा रहे थे कि हो सकता है लवली आनंद को इस बार मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए। इसके ऊपर कई सारे आर्टिकल भी सामने आए थे, लेकिन जब कल मंत्रिमंडल का शपथ ग्रहण चल रहा था तो उसमें इन इनमें से कोई नेता नजर नहीं आए, ना इनका नाम आया और ना ही इनकी कोई चर्चा हुई। ये बात बताता है कि कहीं ना कहीं मोदी सरकार बिहार के राजपूतों को तो Ignor कर रही है, जिसका खामियाजा हो सकता है कि वो विधानसभा में भोगे, हो सकता है कि इस तरीके का कुछ रुझान सामने आए जिसका उन्होंने सोचा ना हो, लेकिन अभी फिलहाल राजपूत दरकिनार हैं और 2025 का विधानसभा जो है वो सर पे है, जो विपक्ष एक तरीके से मुद्दा भी लेके सामने आ सकता है और इसको मुद्दा बना भी सकता है। बाकी इसके ऊपर आप क्या सोचते हैं, आपको क्या लगता है क्यों दरकिनार किया गया होगा? आखिर पांच सांसद जीतने के बाद भी एनडीए में एक भी राजपूत चेहरा बिहार से मंत्रिमंडल में क्यों नहीं दिखा? इसकी जानकारी आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमें दे सकते हैं।